हेलो फ्रेंड वेलकम टू मैं चानल और आज का वीडियो हमारा है बोगन विल्या की कटिंग कैसे लगाएंगे तो मैं आज आपको बहुत अच्छा और सही तरीका बताने वाली हूं और इस तरीके से आप अगर कटिंग लगाते हो तो आपके कटिंग कभी भी फेल नहीं होग और फ्रेंड वीडियो स्टाट करने से पहले आपनों को भी हैपी इंडिपेंडेंस दे और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल पिकॉज आपके सब्सक्राइब करने से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है तो फ्रेंड एब सी वीडियो स्टाट करते हैं स्बोन है स्टिए्ठेंज मैंने सल त्यार कर लिया है साट आपर मैं संटाशन में मिक्स कर लिया है थोड़ा से सैंड मैंने जादर रखा और स्वायल कि campus में तो आप g parallels करें इस तरीके से जब भी कॉटीन लगा है cotton porch की कॉटूंग में लगा रहे हूं और किसी भी कोई भी कॉटिंग लगा है तो इस तरीके का ही mix बना है तो यह तो यह सबसे इंपोर्टन स्टेप है और प्लीज वीडियो को लास तक देखना जुरूर क्योंकि अगर आप एक भी स्टेप मिस कर देते हो तो आपको समझ में नहीं आएगा और कटिंग लोगों की बहुत होती है भोगन विल्या की तो इसलिए मैं आज आप लोगों को डीटेल में हैं आपको क्या करना प्रेंग इस पानी में आपको लेना है यह यह sorryन्जी साइड है यह वाइयो फ्न еюсь साइड मैंने लिया आपके पास जो भी वैंडर्विस्टीन जो भी वो आप ले सकते हैं और आप इस पानी में इसको मिला दो त्वा उसके बाद हम इसमें यह जो कटिंग है इन्हें डिफ कर देंगे यह कटिंग मैंने तयार कर रखी है और देखो आप यह जो है हमेशा बोगन विला जब भी लगाओ तो यह ध्यान रखना काटे फ्रेंट्स उपर होते हैं पत्तियां नीचे होती हैं इस चीज का खास ध्यान होती है तो उसमें क्या होता हम लोग कभी कभी लगा जब लगाते हैं पत्तियां रिमूव करते हैं तो उसके बाद यह ध्यान नी रखते हैं पर आपको मैं एक पैचान बतारी हूं कि काटे उपर होते हैं पत्तियां नीचे होती हैं यह कटिंग सही होती है और यहां पर मैं सब्सक्राइब कर देंगे ताकि किसी भी तरीके का कोई भी इंफेक्शन कोई भी बैक्टिरिया हमारी कटिंग में अगर हो जो आ गया हो तो कटिंग के साथ तो वह खतम हो जाए क्योंकि सब्सक्राइब के नहीं लगपाती उसका रीजन होता है कि फंगस या कोई भी इस तरीके का इंफेक्शन जो होता है स्टेम पे जो लगा रहा जाता वो अटैक करने से ही हमारी कटिंग फेल होती है तो इसलिए मैं जो है कटिंग को पूरे अच्छी तरीके से फंजी साइड में मैं डिप कर ले रही हूं तो यह फर्स टेप है बहुत इंपोर्टन स्टेप है इससे जरूर करना आप भी जब भी लगाना कटिंग तो आप देखो मैंने फंजी साइड में इससे डिप कर दिया है अच्छे से यह देखो क्लीन भी हो गई है अब हम स्टार्ट करेंगे तो मैंने लिया यहां पर वही फास्ट रूडर रूटिंग अर्मोन पाउडर है यह रूट्स आने में हल्प करता है और अब मैं क्या करूंगी कि एक और कटिंग रह गई थी मैंने देखा लिए यहां पर आपको जहां पर आपने यह 45 डिग्री का कट लगाया होता है वहां पर आपको स्क्रैच करना है थोड़ा सा तो इस तरीके से आ और हां एक और इंपोर्टन बात जब भी आप कोई भी फूनिंग शियर ले उसे पहले से वाश कर ले या स्टेड़ाइस कर ले इस तरीके से आपको स्क्रैच कर दिना हल्का सा यह देखो इस तरीके से कटिंग के सक्सेस रेट बढ़ जाते है नोड एरिया के पास से आपको को कट लगाना और उसके बाद हलका सा स्क्रैच कर दिना है जो स्केन ऊती उपर वाली तरीके से ऐसे करके मैं सारी कटिंग ठील लिया सारी कटिंग को अपनी और और जो कटिंग है उसका साइज जो है आप देख लो काटे से देख लेना कि 1 2 3 1 2 3 4 पांच 5 काटे या छे करें, तो इस तरीके से कटिंग, अपनाम लेना है एक दो तीन, चार Popें, अब मैं ये इसे हमणने हम इसे कारीं Jimmy प्रूट ओर्मोन लगादेना और उसके बाद हम कट्टिंग को लगादेंगे और प्रेंट्स एक इंपोर्टन बात और आप से शेयर करेंगे करना है कि अगर आप क्या बारिश हो रही है जैसे कहीं अभी बारिश नहीं हो रही है कहीं हो रही है तो आप बिल्कुल जो कट्टिंग लगाएं उन्हें कोवर भी करें कौली बैक से प्रेंस रट्टिंग का काम हमारा हो गया है और आप देख सकते हो मैंने खारी कटिंग को अच्छे से लगा दिया है और अब मैं इसमें यही जो फंजी साइड वाला पानी था वह मैं इसमें दूंगी ताकि स्वाइल में भी अगर किसी तरीके से कोई भी इंफेक्शन ब्राक करें कि आप एक छोटा पॉट लें तो उसमें अच्छे से ग्रोथ होती है और क्योंकि जो नीट्रिशन रहता है वह छोटे से एरिया में रहता है और अब बड़े से गंबले में लगाता है तो पूरा जो भी हम लुखात दालते हैं जो भी चीज़ा नेट करते हैं वह सारा cents टो और में मिल पाता है तो आपको वीडियो समझ में अच्छा लगा होगा और अब अब मैं आपको एक cutting से मेरा जो सारय प्रेंश कपा ह好不好 डिए में आपको दिखाती हो इस ताइम दो चलते हैं मेरी वह बॉपनवरया जो मैंने cutting से 2 साल पहले गरोग और फेल्च की देखोहईंट यहाँ यह अंपर कितनी मोटी सी cutting बड़े थी और अप दिखो कितना अच्छे से यह ग्रो वगा और इसना बड़ा सा मेरा यह प्लांट बढ़ी यह ऑर इंज कलर की बॉकंवेलया का प्लांट लगाने का तारीका बिलकुल सेम था तो फ्रेंड्स आइओ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो